Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज के ट्यूटोरियल में हम Spamming को पढ़ेंगे डिटेल में और अम, ये बहुत ही मैंने इजी लैंग्वेज में समझाया हुआ है और नोट्स भी बहुत इजी है, बहुत अच्छे समझ में आएगा। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो Spamming होता क्या है, तो Spamming मतलब क्या होता है कि किसी भी इलेक्ट्रॉनिक मैसेजिंग सिस्टम जैसे कि ईमेल हो गया या टेक्स्ट मैसेज हो गया, इन सब का यूज़ करके कोई भी स्पामर, कोई भी व्यक्ति, कोई भी एक मैसेज बहुत सा बहुत सारे पीपल में ब्रॉडकास्ट कर देता है, तो उसको अपन क्या बोलते हैं, Spamming. अब ये मैसेज क्या होते हैं, अनवांटेड मैसेज होते हैं, मतलब मैं आप चाहते नहीं है कि हमको ये मैसेज मिले, पर अननेसेसरी कोई तो व्यक्ति है जो हमारा ईमेल एड्रेस या फ़ोन नंबर उसके पास है और वो हमें अनवांटेड मैसेज जो हम चाहते भी नहीं है वो हमको बार बार सेंड कर रहा है, ठीक है। तो Spamming is a use of electronic messaging system, मतलब डिजिटल प्लेटफॉर्म का यूज़ करके, जैसे कि email, text message to send और ब्रॉडकास्ट। जनरली Spamming में ब्रॉडकास्ट किया जाता है। ब्रॉडकास्ट मतलब एक ही टाइम पे बहुत सारे पीपल को एक ही मैसेज भेजना, वो उसको ब्रॉडकास्ट बोलते हैं। Broadcast unwanted message to the large group of people. अब Spamming को लोग करते क्यों हैं? सबसे पहला पर्पस Spamming का होता है एडवर्टाइजमेंट, क्योंकि ईमेल सर्विस ऑब्वियसली फ्री है, ठीक है। तो ईमेल प्लेटफॉर्म लोगों के लिए बहुत इजी तरीका हो गया एडवर्टाइज़ करने का। तो वो क्या करते हैं, अपने एड अपने प्रोडक्ट के एडवर्टाइजमेंट को large people of group of people में ब्रॉडकास्ट कर देते हैं, ताकि बहुत लोगों के पास उनका एडवर्टाइजमेंट चला जाता है, ठीक है। अब सब उसके बाद कि spam, spam का कोई फुल फॉर्म है क्या? तो हाँ, spam का फुल फॉर्म है सेल्स प्रमोशन एंड मार्केटिंग। अब ये सेल्स प्रमोशन एंड मार्केटिंग ये शब्द से आपको समझ में आ रहा होगा कि ये सिंपली प्रमोशन है, एडवर्टाइजमेंट्स करने के लिए हम बेसिकली Spamming का यूज़ करते हैं, मार्केटिंग करने के लिए अपने प्रोडक्ट की कोई भी स्पामर्स spam मैसेजेस भेजेगा, ठीक है। अब सबसे एक आपको दूसरा क्वेश्चन आ रहा होगा कि यार मैंने तो आ, किसी भी स्पामर को अपना ईमेल एड्रेस भेजा ही नहीं, तो उसके पास ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर जाते कहाँ से? तो वो कहीं से भी, स्पामर्स का मेन मोटिव सबसे पहले क्या होता है कि ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर को कलेक्ट करना, तो कहीं से भी कलेक्ट कर सकता है। जैसे चैट रूम से, चैट रूम एक ऐसी वेबसाइट होती है कि मान लो कि जिन पीपल की सेम हॉबी है वो उस चैट रूम में वेबसाइट में लॉगिन रजिस्टर करके एक दूसरे के साथ बात कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे कि चैट रूम्स, किसी भी वेबसाइट या किसी किसी भी कंपनी की कस्टमर लिस्ट, इन सबसे ईमेल एड्रेस कलेक्ट करते हैं। और इवन जो ये ईमेल एड्रेस है, एक स्पामर दूसरे स्पामर को बेच भी सकता है पैस, पैसों में, ठीक है। और मैंने अभी आपको बताया कि the purpose of spamming is to advertise.
And to collect the sensitive information. मतलब, अ, एडवर्टाइजमेंट करना, इसका पर्पस क्या हो, तीन मेन पर्पस हो सकते हैं। एडवर्टाइजमेंट करना, किसी की भी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन से बैंक की डिटेल्स, क्रेडिट कार्ड की डिटेल्स ये लेना, और वायरस या मालवेयर आपके कंप्यूटर में जो वायरस को भी स्प्रेड करना, कि मान लो कि एक spam मेल आया आपको, उसमें अटैचमेंट है, उसमें लिखा है कि ये अटैचमेंट पे क्लिक करो और अपना प्राइस कलेक्ट कर लो, तो वो, अ, अटैचमेंट में, अ, क्या हो, वायरस हो, तो ऐसे भी स्पामर्स क्या करते हैं, वायरस स्प्रेड करते हैं। अब जो, अ, spam मैसेज होते हैं, इनसे सिक्योरिटी इम्प्लीकेशंस क्या-क्या हो सकती है, क्या-क्या, अ, सिक्योरिटी मेजर्स हो सकते हैं, क्यों ये हमारे लिए सही नहीं है। तो सबसे पहले तो जो spam मैसेज है वो बहुत सारे अमाउंट की स्टोरेज ले लेते हैं, क्योंकि spam मैसेज जनरली ब्रॉडकास्ट किए जाते हैं, ठीक है। तो अनवांटेड इन्होंने बहुत स्टोरेज ले ली है ना। जिस मान लो कि ई-, एक स्पामर्स ने बहुत सारे ईमेल पे, अ, बहुत सारे एडव-, spam मैसेजेस भेज दिए, तो ऑब्वियसली ईमेल, ईमेल का डाउन टाइम हो सकता है इस चीज़ से, है ना। तो, अ, unwanted spam message eat up to tremendous amount of memory. अब उसके बाद types of spam, Spamming, कितने टाइप की Spamming होती है, तो बेसिकली सिंपल है, बहुत सिंपल है, चार टाइप की Spamming होती है। सबसे पहले है Email Spamming. अब Email Spamming को अपन क्या बोलते हैं, अनसॉलिसिटेड बल्क ईमेल भी बोलते हैं, ठीक है। और Email Spamming में क्या होता है कि ईमेल सर्विस का यूज़ करके अनवांटेड मैसेज सेंड किए जाते हैं to the large number of people. Is a practice of sending unwanted email to the large number of recipient, ठीक है। अब Email Spamming, अ, एडवर्टाइजमेंट के लिए हो सकता है, ठीक है, और स्प्रा-, वायरस भी स्प्रेड कर सकता है। और इवन ईमेल भेजना आज के ज़माने में फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप कितने भी ईमेल फ्री ऑफ कॉस्ट भेज सकते हो। तो, अ, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसलिए सबसे ज़्यादा कॉमन, अ, टाइप के स्मा-, Spamming है। और, अ, अ, स्पामर्स को इसके लिए कोई चार्ज भी नहीं पे करना पड़ता है, तो ये नॉर्मली स्पामर्स Email Spamming ही करते हैं। उसके बाद सोशल नेटवर्किंग Spamming, ये हम सब जानते हैं, बस, अ, सिंपल सी चीज़ है कि सोशल नेटवर्किंग Spamming में क्या होता है कि जो सोशल नेटवर्किंग साइट्स कौन-कौन सी होती है, अपनी फेसबुक हो गई, यूट्यूब हो गई, इंस्टाग्राम हो गई, सब सोशल नेटवर्किंग साइट्स है। तो इसमें मान लो किसी भी यूज़र ने ऐसा मैसेज डाल दिया, give us a like if you love your mom, तो ये चीज़ पढ़ के बहुत सारे लोग क्या करेंगे, ऑब्वियसली लाइक कर देंगे और इस, अ, कमेंट को बहुत सारे लाइक्स मिल जाएँगे। ये क्या है, अनवांटेड है, ठीक है। और ये कोई भी यूज़र ने, अ, इंटेंशनली, अ, कमेंट बॉक्स को चेक, कमेंट बॉक्स को फुल करने के लिए, चैट बॉक्स को फुल करने के लिए ऐसा मैसेज भेज दिया, तो ये भी एक टाइप का spam है, ठीक है। Social spam is the unwanted spam content appearing on social networking site और any website with user generated comment, ठीक है। अब नेक्स्ट टाइप की Spamming है mobile phone Spamming. अब Email Spamming में क्या होता है कि, अम, स्पैमर जो है वो लोगों के ईमेल्स पे spam मैसेज भेज देते हैं, लेकिन mobile phone Spamming में सिंपल है कि स्पैमर्स क्या करेंगे, लोगों के मोबाइल फ़ोन, फ़ोन नंबर उनका एक्वायर करेंगे जैसे तैसे करके और मोबाइल फ़ोन पे उनको spam मैसेजेस भेज देंगे। It is the practice of sending spam text to the large number of users.
है ना, टेक्स्ट मैसेज के फॉर्म में spam मैसेज भेज देंगे। अब ऑब्वियसली ईमेल सर्विस थी वो फ्री ऑफ कॉस्ट क्योंकि, अ, लेकिन मैसेज, मैसेज एसएमएस सर्विस के चार्जेस लगते हैं। तो स्पैमर जो है वो, अ, मोबाइल फ़ोन्स का यू-, अ, mobile phone Spamming का यूज़ नहीं करते हैं, वो नहीं करते हैं जनरली mobile phone Spamming, क्योंकि उनको फिर अगर एक से एक लिमिट से ज़्यादा वो मैसेज भेजें तो फिर उनको एसएमएस चार्जेस, अ, देने पड़ते हैं। तो despite of large number of mobile users, तो मोबाइल यूज़र्स तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन, अ, mobile phone spam जो है वो इतने ज़्यादा होते नहीं हैं क्योंकि इसमें पैसा लगता है स्पामर्स का। अब लास्ट, लास्ट है spam टारगेटिंग सर्च इंजन, इसको बोलते हैं spam डेक्सिंग। तो आपको अब सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन अगर किसी ने सुना हो, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, तो मान लो आपने वेबसाइट बनाई, अब वो वेबसाइट आपने बना दी, गूगल में आपने डाल भी दी, होस्ट भी करा दी, but now you have to make sure कि आपकी वेबसाइट ऊपर सर्च इंजन, गूगल का सर्च इंजन आपकी वेबसाइट को सबसे ऊपर लेके आए। तो वो कैसे करेंगे? तो उसके लिए भी बहुत सारे सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के लिए बहुत सारे, अ, लोग, अ, एम्प्लॉयज़ रखते हैं जो स-, बेसिकली उनकी वेबसाइट को स-, गूगल के सर्च इंजन में सबसे ऊपर लाने के लिए ही काम करते हैं। तो, अ, spam टारगेटिंग सर्च इंजन का मतलब क्या होता है कि स्पामर्स इसी वेबसाइट क्रिएट कर देंगे और उसको इस टाइप से इंडेक्स कर देंगे कि जो वेबसाइट है वो, अ, जो गूगल सर्च इंजन में सबसे टॉप में आए। तो spam indexing is the mix of spam is indexing. तो spam इंडेक्सिंग का, उम, मतलब क्या होता है? Spam and indexing. It is the improper SEO search engine optimization technique होती है that attempt to position malicious site to the high search engine result. जिससे क्या होता है कि स्पैमर ऐसी कोशिश करता है, ऐसी उसमें सेटअप कर देता है अपनी वेबसाइट से कि वो गूगल में सबसे टॉप पे आए, इवन if कि वो, अ, वेबसाइट उसके लिए है भी नहीं जिसके कारण वो लोगों के सर्च में आ रही है। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, अ, ओ सॉरी, मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियो को लाइक करना, ताकि मैं ऐसे सिंपल सिंपल वीडियोस और डालती, डालती जाऊँ। Thank you.